Wagtails के बारे में, जिसके बारे में एक शॉर्ट वीडियो भी बनाया था पहले।
दोस्तों, ये है white wagtail. ये जो आपको सामने घूमती हुई दिख रही है, ये white wagtail है। और white browed wagtail जो है वो सबसे बड़ी होती है वैगटेल्स में। काफ़ी लोग जो है white browed wagtail को white wagtail समझते हैं एंड वाइसी वर्सा। लेकिन white wagtails migratory हैं India में, जबकि white browed wagtails जो हैं वो मिलते हैं पूरे साल ही। मैंने काफ़ी गर्मी के मौसम में भी इनको देखा हुआ है white browed wagtails को। लेकिन white wagtails सिर्फ winter में ही आती हैं, नवंबर के बाद ही मैंने देखा है इनको यहाँ नॉर्थ India में। और ये मार्च अप्रैल के बाद चली जाती हैं, अप्रैल के बाद तो कभी भी नहीं देखा मैंने इनको। Wagtails में और भी मिलते हैं, जैसे citrine wagtail, yellow wagtail, grey wagtail, ये सारे ही जो है winter के सीज़न में ही दिखाई देते हैं, हायर altitudes पे दिखाई देते हैं। और फॉरेस्ट wagtail जो होती है वो दूसरों से अलग होती है, इन the sense कि वो अपनी टेल को जो है साइड।
ये है white browed wagtail, जो कि wagtails में सबसे बड़ी है, जैसा कि मैंने पहले भी आपको बताया है। और ये जो है ग्रुप्स में रहते हैं, दो या तीन के ग्रुप्स होते हैं, बहुत बड़े ग्रुप्स नहीं होते। और यहाँ पर आप देख रहे हैं कि एक जगह सिंगल है और एक जगह तीन white browed wagtails हैं। उसके बाद जो आप देखेंगे वो हैं सिट्रीन wagtails. तो सिट्रीन wagtails बड़े ग्रुप में भी रह सकती हैं या सिंगली भी पाई जा सकती हैं। ज़्यादातर इनको winter सीज़न में ही देखा है मैंने यहाँ पर। और जो यहाँ पर आप देख रहे हैं कुछ जो है वो सुल्तानपुर में है और ये wetlands के आसपास मिलती हैं जहाँ। और लास्ट में जो आप देख रहे हैं वो grey wagtail है। काफ़ी हद तक सिट्रीन wagtail की तरह ही लगती है, लेकिन इसके अपर पार्ट्स जो फेदर्स और अपर पार्ट है बॉडी का वो पूरा ग्रे होता है और नीचे का पार्ट जो है वो लाइट येलो होता है। तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए।